Welcome to Flyfistudy दोस्तों, आपका स्वागत है। तो साथियों इस वीडियो में क्या करेंगे, प्रैक्टिस SSC GD हुआ, UP SI का हुआ, ठीक। तो साथियों आपके सामने क्वेश्चन नंबर एक आ गया है, ठीक। तो दोस्तों बोला क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है। ये बोला है क्या, उस उस आरेख को पहचाने जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच संबंधों का सबसे सटीक तरीके तरीके दर्शाते हैं। तो साथियों क्या बोला है, ईमानदार है, बेईमान है, इंजीनियर है। तो इसका हमको बनाना है डायग्राम, ठीक। क्या बनाना है, डायग्राम बनाना है दोस्तों, ठीक। मान लो यहाँ इंजीनियर हुआ, क्या हुआ यहाँ, ये इंजीनियर हुआ मान लो ये आपका, और ये ये इंजीनियर हो गया, और आपका ये ईमानदार हो गया, ठीक, और ये आपका बेईमान हो गया साथियों, ठीक है ना। तो साथियों जो इंजीनियर है, जो है कुछ इंजीनियर जो है दोस्तों ईमानदार भी हैं, कुछ बेईमान भी हैं। तो साथियों जो आपका आंसर होने वाला है जो ये होगा डी आंसर आपका, ठीक। जो आपका ये बीच वाला पोर्शन है ये इंजीनियर है, बाकी जो ये साइड का और इस साइड का दोस्तों जो है ये क्या है, ये इस तरफ ईमानदार है, इस तरफ बेईमान है। तो दोस्तों जितने भी इंजीनियर हैं सभी बेईमान नहीं हैं, ठीक, अर्थात कुछ ही हैं, और कुछ जो बेईमान हैं दोस्तों, कुछ जो इंजीनियर हैं मतलब कि जो है बेईमान नहीं है, ये ईमानदार हैं। इसी प्रकार से ये क्वेश्चन है साथियों। तो फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे साथियों। आपके सामने क्वेश्चन नंबर दो आ गया दोस्तों, ठीक। देखो क्वेश्चन नंबर दो ये है साथियों, फिलीपींस क्या है, देखो पहले समानता ज्ञात करो, आप पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए। बोला है समानता ज्ञात करें, ठीक। फिलीपींस क्या है, ये फिलीपींस है, यहाँ क्वेश्चन बॉक्स है, आपको यहाँ पता करना है कि यहाँ पर क्या होगा। अब ये क्या है, भारत, ये क्या है आपका भारत है, अब ये क्या है आम। अर्थात देखो दोस्तों जो है भारत में, भारत का जो राष्ट्रीय फल जो है क्या है, आम है, क्या है, आम है। अब आपको पता करना है फिलीपींस का जो है राष्ट्रीय फल क्या होता है। तो साथियों फिलीपींस का भी जो राष्ट्रीय फल होता है आम ही होता है, क्या होता है, आम ही होता है। अर्थात ऑप्शन इसका जो है डी सही होगा ना, कौन सही होगा, डी सही होगा दोस्तों, ठीक। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर साथियों। तो साथियों आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीन आ गया है, ठीक। तो साथियों जो ये क्वेश्चन है most very very most important question दोस्तों, ठीक। ये क्वेश्चन को ढेर लोग जो है मतलब छोड़ के चले आते हैं ये सब, इन सब क्वेश्चनों को, तो आपको छोड़ना नहीं है, डरना भी नहीं है, ठीक। तो साथियों जो इसमें क्वेश्चन है, जो इसका स्टेटमेंट दिया है, जो आपका कथन दिया है, कथन को आपको सौ परसेंट सत्य मानना है। क्या कथन को सौ परसेंट सत्य मानना है आपको जो है। फिर उसी प्रकार से जो अजम्पशन जो दिया, जो धारणाएँ दिया गया है, ठीक, फिर उसी प्रकार से आपको सॉल्व करना है। बट क्या आपको जो स्टेटमेंट है उसको सौ परसेंट कथन को सत्य मानना है और उसी प्रकार से आपको सॉल्व करना है। तो देखो साथियों इसमें क्वेश्चन दिया क्या है, बोला है केरल के सभी लोगों द्वारा लोकसभा चुनाव में वोट दिए जाते हैं, अर्थात केरल के सभी लोगों द्वारा लोकसभा चुनाव में वोट दिए जाते हैं, ठीक। ये आपका क्या रहा, स्टेटमेंट रहा, अर्थात कथन रहा। अब देखो आपका अजम्पशन जो दिया है, जो धारणाएं दी हैं, आपका धारणा फर्स्ट दिया दोस्तों, केरल के लोग अच्छी तरह से शिक्षित और संस्कृत हैं। तो बताओ ये धारणा सत्य है या गलत है, सही है या रॉन्ग है, क्या है, ठीक। तो दोस्तों देखो ये आपका स्टेटमेंट है, इसमें ये नहीं बात कहा है कि केरल के लोग जो हैं अच्छी तरह शिक्षित हैं या सुसंस्कृत हैं, इसके बारे में यहाँ इस दोस्तों यहाँ देखो कुछ भी बात नहीं हुआ है। यहाँ बात ये हुआ है लोकसभा चुनाव में वोट के लिए, बट क्या दोस्तों ये, ये बता रहा है कि यहाँ लोग जो हैं शिक्षित हैं और सुसंस्कृत हैं, ऐसी कोई बात यहाँ नहीं कही गई है। अर्थात जो आपका ये अजम्पशन जो है ये आपका रॉन्ग है, ये आपका रॉन्ग है। फिर इसी प्रकार से हम दूसरा चेक करेंगे। देखो दोस्तों इसमें बोला है केरल के लोग मेहनती और बहुत ईमानदार हैं। तो साथियों बताओ क्या इसका संबंध इससे कुछ है? इसका संबंध भले ये पॉजिटिव दिया है कि चलो भाई ईमानदार और मेहनती हैं, ठीक है, बट क्या इसका संबंध इससे कोई नहीं बता रहा है। देखो चूँकि यहाँ लोकसभा मतलब ये चुनाव के बारे में बात हो रहा है, यहाँ तो खाली ये बता रहा है केरल के लोग जो हैं मेहनती और ईमानदार हैं, ऐसा कुछ नहीं है। क्या है? ऐसा कुछ नहीं है। तो साथियों ये भी रॉन्ग है, अर्थात जो है दोनों जो धारणाएं दी गई हैं दोनों रॉन्ग, अर्थात बोथ रॉन्ग है, ठीक। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पर साथियों। तो साथियों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। ये देखो साथियों आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीन आ गया, क्वेश्चन नंबर तीन आ गया। इसमें आपको ज्ञात करना है क्या, मिसिंग नंबर, क्या मिसिंग नंबर ज्ञात करना है साथियों। देखो थोड़ा सा ये, हाँ अब सही हो गया दोस्तों। देखो आपको क्या ज्ञात करना है, लुप्त संख्या ज्ञात करें, ठीक। तो साथियों देखो ये ग्यारह है, चार है, सात है, उनतालीस है, ठीक। इसमें आप कुछ भी करो बट क्या इसका जो है दोस्तों देखो बात ये है, देखो जो यहाँ पर तीन संख्याएं दी गई हैं, एक आपका सात है, ये आपका ग्यारह है, ये आपका चार है, ये आपका उनतालीस है। तो आपको सोचना चाहिए यार छोटी छोटी संख्याएं से जो बड़ी संख्याएं बनाई जा सकती है इसी प्रकार से। तो आप सोच सकते हैं कैसे हम जो है उनतालीस को प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि बाकी सब संख्याएं जो है छोटी हैं, तो छोटी संख्याएं से बड़ी संख्याएं प्राप्त की है दोस्तों, ठीक ना। तो देखो अगर दोस्तों यहाँ हम सात इंटू चार कर दें, इसको हम सात इंटू चार कर दें, ठीक, और फिर जो आपका ग्यारह इसे ऐड कर दें, इसे ग्यारह को यहाँ ऐड कर दें, सात चौक अट्ठाईस हुआ, अट्ठाईस हुआ, फिर ये ग्यारह आपने ऐड किया तो क्या हो जाएगा, ये आठ एक नौ हो जाएगा और दो एक तीन हो जाएगा, अर्थात जो आपका उनतालीस मिल गया, क्या ये आपका उनतालीस मिल गया, ठीक। इसी प्रकार से दोस्तों अब यहाँ हम चेक कर लेंगे। अब मान लो यहाँ भी आप चेक कर सकते तो कर सकते हैं। देखो पाँच पचास पच्चीस हुआ, फिर से आप दस ऐड करेंगे तो क्या पैंतीस हो जाएगा। हाँ यहाँ भी ये रूल फॉलो कर रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से यहाँ करना है, छः चौको चौबीस हुआ आपका, यहाँ चौबीस हुआ देखो, फिर ये आपका दस जो है ये ऐड करोगे, ये आपने दस यहाँ को ऐड किया तो ये आपका चार हुआ, दो तीन हुआ, चौंतीस आया। क्या आया? चौंतीस, अर्थात आपका ऑप्शन सी सही आया। क्या ऑप्शन सी जो है सही है दोस्तों। फिर चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। तो साथियों आपके सामने अगला क्वेश्चन आ रहा है, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। तो साथियों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ ही गया है। ये देखो यहाँ से हम कर लेते हैं हिंदी वाला पोर्शन से, क्योंकि इसमें अच्छा से आपको समझाना भी है हमको, ठीक। तो देखो ये अप्रैल दिया है, एक देखो पहले आप क्वेश्चन पढ़ लो सबसे पहले। यदि एक निश्चित कोड भाषा में अप्रैल को ये लिख रूप में कोडेड किया जाए, फिर उसी कोड भाषा में मार्च को कैसे कोड करेंगे। दोस्तों इसने देखो यक्स लिखा, फिर यस लिखा, फिर ओ लिखा, सॉरी दोस्तों यहाँ पहले अप्रैल लिखा है, देखो इसने पहले अप्रैल लिखा है, ए यहाँ लिख लेते हैं ए पी आर आई एल है, ठीक। और फिर आपने यहाँ ये लिखा यक्स लिखा है, यस लिखा है, ओ लिखा है, यल लिखा है, आई लिखा है, ठीक। तो इसी प्रकार दोस्तों हम यहाँ लिख लेते हैं March, M A R C H, ठीक। तो देखो दोस्तों ए से यक्स, ए से यक्स कैसे आप कितना जो है, देखो दोस्तों इसमें गया है माइनस, इसमें जो गया है कितना गया है माइनस गया है, कितना गया है देखो यक्स हुआ, वाई हुआ, जेड हुआ, ए हुआ, अर्थात जो है माइनस तीन गया है। क्या हुआ है इसमें माइनस तीन गया है। फिर देखो यहाँ से पी से S, P Q R S, यहाँ प्लस तीन गया दोस्तों, यहाँ ये प्लस तीन गया, यहाँ देखो जो है ये प्लस तीन गया। अब इसमें देखो, देखो ओ एम ओ हुआ, पी हुआ, क्यू हुआ, आर हुआ, दोस्तों यहाँ माइनस तीन गया, ठीक। अब दोस्तों दोस्तों यहाँ जो आपका यहाँ प्लस तीन जाएगा, यहाँ जो सीरीज चल रही है आपकी एक प्लस तीन एक माइनस तीन चल रही है, देखो यहाँ माइनस तीन हो जाएगा, ठीक। तो साथियों इसी प्रकार से हमको इसमें भी करना है। सबसे पहले इसमें करना है माइनस तीन, फिर इसमें करना है प्लस तीन, फिर इसमें करना है माइनस तीन, फिर इसमें करना है प्लस तीन, ठीक। तो साथियों देखो यहाँ से जब हम यहाँ माइनस तीन करेंगे यम में, ये आपका यम जो होता है तेरह होता है, तेरह में जब तीन घटाएंगे तो आपका दस हो जाएगा, दस, दस किसका आता है आपका जे आता है, दस जो आपका जे आता है दोस्तों, जे, जे देखो ये जे है आपका। फिर आप जो है ए है, ए में से दोस्तों आप तीन को ऐड करेंगे, जब तीन को ऐड करेंगे बी सी डी अर्थात जे और डी आ जाएगा। तो साथियों आप ऑप्शन देख लो, जे और डी कहीं मिल रहा है आपको, देखो यहाँ आपका जे डी मिल रहा है, यहाँ जे ई है, यहाँ I D है, यहाँ जे है, अर्थात जो आपका ऑप्शन बी है यही सही है। पूरा चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फालतू में टाइम वेस्ट ना करें, क्वेश्चन को सॉल्व करके आप आगे निकल सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
तो साथियों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। देखो इसमें देखो इसमें बोला क्या है, निम्नलिखित अक्षरों को ऐसे क्रम में लगाए गए हैं कि वे एक अर्थपूर्ण शब्द बनाएं। तो साथियों यहाँ देखो इसका जो है कोड दिया गया है, क्या जो है इसका कोड दिया गया है। देखो इसको पहले आप अर्थक्रम में लगाएं, क्या इसको पहले अर्थक्रम में लगाएं फिर कोड को लिखें, तो इस प्रकार से यहाँ आपका आंसर मिलेगा। दोस्तों एन है, एच है, आर है, सी है, ए है, बी है। इसको हम मान लो लिख देते हैं ब्रांच, क्या branch, B R A N C H, क्या इसको हम लिख दिया ब्रांच। अब देखो ब्रांच में आपका बी किस पे है, देखो बी यहाँ जो है छः पे है, क्या है बी जो आपका है छः पे है। अब देखो जो आर है, आर किस पे, देखो यहाँ जो आपका आर है ये आर तीन पे है, ठीक, आपने यहाँ तीन ले लिया, छः तीन, ठीक। तो साथियों आप देख लो यहीं से छः तीन कहीं मिल रहा है आपको, देखो यहाँ छः पाँच है, यहाँ छः तीन है, यहाँ तीन पाँच है, यहाँ चार एक है। तो साथियों आपका यही आंसर सही हो जाता है, जो आपका आंसर डी है, जो आपका आंसर डी है यहीं सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से हमको छः तीन प्राप्त हो गया है, ठीक। बट आपको करना क्या है, इसका जो है पहले आप अर्थपूर्ण रूप में बनाएंगे, बनाने के बाद इसका जो कोड दिया है कोड को लिख देना है बस, और कुछ नहीं करना है दोस्तों इस क्वेश्चन में, ठीक। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो साथियों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, थोड़ा सा वेट। तो साथियों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, ठीक। देखो इसमें करना क्या आपको है, इसमें देखो सब दिया गया है, थोड़ा सा वेट कीजिएगा, इतना हम कर लेते हैं क्वेश्चन को, जैसे कि सॉल्व करने में परेशानी ना हो हमको भी। तो देखो ये यदि ए का अर्थ प्लस है, ये देखो ए का अर्थ जो है प्लस दिया है, बी का अर्थ जो दिया है गुणा दिया है, सी का अर्थ भाग दिया है, डी का अर्थ जो है माइनस दिया है। तो साथियों जो आपका क्वेश्चन दिख रहा है यहीं पर आपको जमाना है पूरा, यहीं पर जमाना है, उसी प्रकार से आप सॉल्व कर सकते हैं। देखो हम पहले बीस लिया, बीस लिया हमने, बीस को लिखा, ठीक। अब क्या आपका ए है, देखो ए को क्या बोला है, ए का अर्थ है प्लस, देखो यहाँ ए का अर्थ जो है, ए का अर्थ जो है प्लस बोला है, यहाँ देख लो पहले ऑप्शन में, तो यहाँ हम बीस लिख के प्लस लिख दिए, ठीक। अब क्या है दस है, दस लिख देंगे। दस के बाद देखो क्या है बी है, बी का अर्थ क्या बोला है, बी का अर्थ है गुणा, क्या बी का अर्थ है गुणा, तो यहाँ गुणा का निशान लगा देंगे। अब देखो फिर क्या है पंचानवे है, पंचानवे लिख देंगे, ठीक, पंचानवे लिख दिए। अब सी, सी का अर्थ क्या है भाग है दोस्तों, यहाँ हम डिवाइड कर देंगे, ठीक। कहाँ है फिर यहाँ पाँच का देखो भाग दिया है, ठीक। अब डी है, डी का अर्थ क्या है, देखो डी का अर्थ जो आपका है घटाना है, अर्थात यहाँ हम घटा दिए हैं। तो साथियों अब इसको आपको सॉल्व करना है, फिर आपका आंसर आ जाएगा। सबसे पहले आप दोस्तों यहाँ भाग देंगे इसका, पाँच के एम पाँच होगा, पन्नौ पैंतालीस हो जाएगा। देखो पाँच के एम पाँच, पन्नौ पैंतालीस, यहाँ उन्नीस इंटू आपका दस हो जाएगा।
और फिर ये प्लस जो है आपका बीस है ही, और फिर यहाँ आपका जो है माइनस बारह पहले से ही पड़ा हुआ था। तो साथियों जो आपका बीस ये है, बीस और ये उन्नीस दहमा एक सौ नब्बे हुआ आपका, ये एक सौ नब्बे हुआ, एक सौ नब्बे और बीस आपका जो है दो सौ दस हो जाएगा, ठीक, दो सौ दस हो जाएगा। दो सौ दस में से आप जब बारह को घटाएंगे तो आपका वन नाइन्टी एट आ जाएगा। क्या वन नाइन्टी एट आ जाएगा, अर्थात ऑप्शन जो है ए सही होगा आपका, ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा, ठीक। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पे साथियों।